हेलो गाइस, welcome है आप सभी का मेरे वीडियो में। तो आज मैं आप सबसे ऐसे कुछ प्लांट के बारे में शेयर करने वाली हूँ जो परमानेंट प्लांट है। इसे आप कटिंग से कभी भी लगा सकते हैं। तो इस जनवरी के मंथ में आप कटिंग से लगाइए प्लांट की कटिंग्स। तो इस कड़कड़ाती ठंड में और इतनी कोहरे भरी ठंड में भी ये बहुत अच्छे से कटिंग्स लग जाएगी। तो इनमें ये सारे मतलब बिना फूलों वाले प्लांट हैं, Indoor plants हैं, कलरफुल पत्तियों वाले प्लांट हैं। और एक ये देखिए फ्रेंड्स, कुछ दिन पहले ही मैंने नेस्ट्रीसियम की कटिंग्स लगाई थी, तो ये मेरा प्लांट ख़राब हो गया था, तो मैंने इसको कट करके नीचे से हटा दिया और इसको लगा दिया। इसमें जड़ें देख सकते हैं कितनी अच्छी सी बन गई हैं। तो चलते हैं कौन-कौन से प्लांट है कि अभी हम कटिंग से लगा सकते हैं। तो सबसे पहले नंबर पर आप ये चैन प्लांट, जो बास्केट प्लांट होता है, इसे आप कटिंग से लगा सकते। तो इसे आप इस समय कटिंग से ज़रूर लगाइए। और ये परमानेंट प्लांट होता है, नर्सरी में ये आपको पचास से साठ रुपए में मिल जाएंगे। तो इसकी जो स्टेम है इसे भी आप कटिंग से लगा सकते हैं, इसमें भी आपको मिल जाएंगे। तो ये लटकती हुई काफ़ी खूबसूरत लगती है और इसकी जो पत्तियां हैं मोटी-मोटी थिकनेस होती है सकुलेंट के प्लांट की जैसी। तो यहाँ भी कुछ है, देखिए नीचे इसके गिर गए थे, तो मैंने इसको रेलिंग वाले प्लांटर्स में लगाया है, तो ये नीचे थोड़ा लटक गया था। तो इसे आप कट करके लगा सकते हैं। तो इसे आप इस समय जो इसमें जो प्लांट में रूट्स जड़ें अपने आप ही बनी रहती हैं, एरियल रूट्स सब निकली हुई होती हैं। तो कहीं से इसको आप कट करके ऐसे मिट्टी में लगा देंगे तो बहुत जल्दी इसमें जड़ें बन जाएंगी और आपके हज़ारों प्लांट तैयार हो जाएंगे। तो इसके लिए आप एक पार्ट मिट्टी, एक पार्ट सैंड और थोड़ी सी कंपोस्ट लेकर के आप ग्लास में, जैसे डिस्पोजल ग्लास या पॉली बैग में, उसमें भर करके आप लगा सकते हैं। तो मैं ऐसे ही ढेरों सारे प्लांट तैयार कर ली हूँ। और जो स्टेम होती है तो स्टेम भी लगा देंगे इसकी कट करके, तो उसमें से आपको नए नए प्लांट मिल जाएंगे। तो साइड साइड से इसमें नए नए प्लांट बनते रहते हैं। तो उसके बाद दूसरे नंबर पर आप ये स्पाइडर प्लांट लगा सकते हैं। इसमें भी आपको कई वैरायटीज़ के मिल जाएंगे। मेरे पास दो है, एक ग्रीन पत्तियों वाला है, एक ये वेरीगेटेड पत्तियों वाला है। तो इसमें भी आपको देखेंगे रनर्स निकले हुए होते हैं लटकते हुए, तो ये भी काफ़ी खूबसूरत लगते हैं। इसमें भी एरियल रूट्स बने हुए होते हैं, तो ये भी आप इस, इस समय लगा सकते हैं जनवरी के महीने में। तो ये काफ़ी खूबसूरत लगते हैं और बहुत जल्दी ये कटिंग से ग्रो हो जाएंगे। और परमानेंट प्लांट होते हैं, ये भी पचास से साठ रुपए में मिलने वाले प्लांट हैं। तो आप इसे अभी कटिंग से लगाइए, हज़ारों प्लांट तैयार करिए। बस छोटी सी कटिंग्स ऐसे लेकर के इसको तोड़ करके कट करके कहीं भी इसको आप कोई प्लांटर हो या पॉली बैग हो, ग्रो बैग हो, छोटे छोटे हो, डिस्पोजल ग्लास हो, तो उसमें मिट्टी भर करके आप लगाइए। तो आप लगा करके इससे हज़ारों प्लांट तैयार कर सकते हैं अपने Garden में। ये कहीं भी हैंग कर सकते हैं लटकते हुए, ये काफ़ी खूबसूरत लगते हैं। इसकी पत्तियां वेरीगेटेड होती हैं तो काफ़ी खूबसूरत लगती हैं। तो इसकी भी मिट्टी आप वैसे ही बनाइए, एक पार्ट मिट्टी होनी चाहिए, सैंड और कंपोस्ट। तो उसके बाद आप ये जेड प्लांट, लकी प्लांट, इसकी भी कटिंग्स अभी आप लगाइए ढेरों सारे। अगर आप बरसात में नहीं लगा पाए हैं तो अभी भी लगा सकते हैं। नवंबर दिसंबर में नहीं लगाए हैं तो जनवरी के मंथ में लगा सकते हैं। और इसकी टोपियारी या बोनसाई कोई भी बना सकते हैं आप, बहुत खूबसूरत लगता है देखने में। टोपियारी, इसकी बोनसाई छोटे-छोटे प्लांटर्स में, वेस्ट डिब्बों में लगा सकते हैं इसे। तो इसे आप कोई भी शेप दे सकते हैं। तो ये मैं मोर का शेप देने के लिए ऐसे ही कर रही हूँ, देखती हूँ ये हो पाएगा या नहीं। तो आप कहीं से इसकी स्टेम कट करके सॉइल में लगा दीजिए ढेरों सारे कटिंग्स इसकी, तो बहुत अच्छे अच्छे से ये ग्रो हो जाती है। और इसकी मोटी-मोटी छोटी-छोटी पत्तियाँ काफ़ी खूबसूरत लगती हैं देखने में। और ये पत्तियों से भी ग्रो हो जाता है और कटिंग से भी। तो आप कटिंग से इसके ढेरों सारे प्लांट अभी कटिंग से लगाइए, हज़ारों सारे प्लांट। और ये भी नर्सरी में आपको 20 से 25-30 रुपए में ये प्लांट मिल जाएगा। और उसके बाद सबसे खूबसूरत ये फूलों की कमी को दूर करने वाला प्लांट है कोलियस प्लांट। अलग-अलग कलर्स के होते हैं इसमें, कई वैरायटीज़ के होते हैं, सब रंग बिरंगे पत्ते इसके काफ़ी खूबसूरत लगते हैं। तो ये एनी टाइम कटिंग से लगने वाला प्लांट होता है, चाहे जब इसकी कटिंग से आप लगा सकते हैं। और वैसे तो ये परमानेंट प्लांट नहीं होता है, लेकिन इसको आप हर साल हमेशा कटिंग से लगा करके मतलब इसको आप ढेरों सारे प्लांट बनाते रहिए और नए नए प्लांट होते रहेंगे तो काफ़ी खूबसूरत लगता है। क्योंकि पुराने जो प्लांट होती है तो उसकी पत्तियां थोड़ी ख़राब सी होने लगती हैं, तो इसलिए कटिंग से अगर लगाएंगे तो उसकी पत्तियां जो हो जो होती हैं तो और चमकदार होती हैं और काफ़ी खूबसूरत लगती हैं। तो इसमें फ्लावर्स भी खिलते हैं, तो इसको इसी फ्लावर्स को आप कट करके हटाते रहेंगे तो प्लांट आपका घना हो जाएगा और काफ़ी खूबसूरत लगेगी। तो कहीं से भी इसकी स्टेम छोटी सी कटिंग्स ले करके इसे भी आप सॉइल में लगा देंगे तो आपका ये कटिंग्स अच्छे से ग्रो हो जाएगा और बहुत जल्दी रूटिंग होगी इसमें भी। तो इस इसे भी आपके पास अगर नहीं है तो कहीं से मिले तो इसकी कटिंग्स ला करके लगा लीजिए अभी। तो उसके बाद ये है पोल्का डॉट, ये भी कलरफुल पत्तियों वाला ही प्लांट होता है जो काफ़ी खूबसूरत लगता है। इसमें आपको कई कलर्स के मिल जाएंगे।
तो आप इसे भी अभी कटिंग से लगाइए। ये भी नर्सरी से आपको पचास से साठ रुपए में महंगा मिलने वाला प्लांट है। तो इसे आप कटिंग से लगा करके हमेशा अपने Garden में बना करके रख सकते हैं। और ये सीड भी बनाता है, इसके सीड भी झड़ करके आपके कहीं भी गमले में लग जाएंगे, नए नए प्लांट रेडी हो जाएंगे। तो इस समय कटिंग से भी लगा सकते हैं। तो मैंने कुछ कटिंग्स पहले से ही लगा कर रखे हैं, तो जब मैं लाई थी तभी इसकी कटिंग्स मैं लगा करके रखी थी। अब ये कटिंग्स मेरे सब लग गए हैं क्योंकि इनमें न्यू ग्रोथ स्टार्ट हो गई है। और ये मैं नर्सरी से ही दो कटिंग्स लाई थी, एक लाइट पिंक है, एक वाइट है। तो दो कलर का मैं वहीं से कटिंग्स लाई थी। और एक इसका जो कटिंग्स मैंने लगाया है, तो इसे भी आप अभी कटिंग से लगा लीजिए। उसके बाद ये है पर्पल हार्ट, ये भी काफ़ी खूबसूरत पत्तियों वाला प्लांट होता है। इसकी पिंक कलर की पत्तियां काफ़ी खूबसूरत लगती हैं। हैंगिंग बास्केट में लगाए या हैज के रूप में लगाए, कहीं भी लगा सकते हैं, तो काफ़ी खूबसूरत लगते हैं। इसमें छोटे-छोटे पिंक कलर के फ्लावर्स भी खिलते हैं। तो इसे आप कहीं से इसकी स्टेम कट करके और सॉइल में लगा देंगे तो बहुत जल्दी इनमें रूटिंग होती है। और इस समय इसके ढेरों सारी कटिंग्स आप लगा करके कहीं भी प्लांटर्स में कहीं भी लगा सकते हैं। हैज के रूप में काफ़ी खूबसूरत लगता है। तो उसके बाद आप ये रियो का प्लांट, इसकी भी पत्तियां काफ़ी खूबसूरत लगती हैं। पिंक कलर और ग्रीन कलर में होती हैं, नीचे पिंक होता है और ऊपर ग्रीन पत्तियां। तो इसमें आपको भी कई वैरायटीज़ के मिल जाएंगे रियो में। तो मेरे पास एक बड़ा पत्तियों वाला है, एक छोटा है, तो ये भी काफ़ी खूबसूरत लगता है। तो इसकी भी आप कहीं से भी ब्रांचेज जैसे कट करके तोड़ करके सॉइल में लगाएंगे तो बहुत जल्दी इसमें रूटिंग होगी, क्योंकि इसमें भी देखिए नीचे से ऐसे जड़ें बनी हुई होती हैं, एरियल रूट्स। तो 10 से 15 दिन में देखेंगे निकाल करके, तो उससे पहले ही एक हफ्ते में ही इसमें जड़ बन जाती है। तो इसे भी आप कटिंग से अभी लगा सकते हैं। तो कोई भी पॉली बैग हो, कहीं भी प्लांटर्स में इसको आप लगा दीजिए। और साइड साइड से इसमें नई नई शाखाएं निकलती रहती हैं, तो वहाँ से ये पूरे गमले को कवर कर लेता है, तो काफ़ी खूबसूरत लगता है। तो ऐसे ही आप कटिंग्स लगा लीजिए इसकी। उसके बाद आप ये अल्टरनेंथ्रा, ये भी कटिंग से अभी भी लगा सकते हैं, हज़ारों प्लांट इसके बना सकते हैं। और पूरे बॉल की शेप में लगता है, देखने में काफ़ी खूबसूरत। इसमें आपको कई कलर्स के मिल जाएंगे। एक ये मेरा बड़े पत्तों वाला पत्तों वाला है, वेरीगेटेड है, थोड़ा इसकी कंडीशन ठीक नहीं है, इसमें फ्लावर्स भी आ रहे हैं। और एक ये है, इसमें दो कलर्स के मैंने लगा है, एक ग्रीन एक पिंक।
और इसे आप कहीं से ऐसे कट करके अभी लगा लीजिए और काफ़ी खूबसूरत लगता है। कहीं भी इसको लगा सकते हैं, हैच के रूप में या हैंगिंग बास्केट में या कहीं भी गमले में, बहुत खूबसूरत लगेगा। उसके बाद ये तो फ्लावरिंग प्लांट है, फूलों वाला पौधा है और सकुलेंट थोड़ा प्लांट होती है, इसकी पत्तियाँ मोटी मोटी होती हैं और इसमें रेड कलर के, पिंक कलर के फ्लावर्स भी खिलते हैं। तो इसे भी आप कटिंग से अभी भी लगा सकते हैं और बहुत जल्दी ये कटिंग से लग जाने वाला प्लांट होता है। तो मैंने भी इसकी कटिंग्स लगाई है, तो इसका मैं रिजल्ट भी दिखाऊंगी। इसमें जड़ें भी बन गई हैं मेरी। तो इसकी आप अभी भी कटिंग्स ये जनवरी में लगा सकते हैं, ढेरों सारे प्लांट बना सकते हैं। और ये आप जब इसकी कटिंग्स लगाए तो प्योर संडे में लगाइए तो रिजल्ट आपको बहुत अच्छा मिलेगा इसका, इसकी। और इसमें पानी ज़रूरत से ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि सकुलेंट प्लांट है, नहीं तो कटिंग्स गल जाएगी आपकी। तो इसलिए आप पानी चेक करके ही डालिए। तो ये कुछ दिन पहले ही मैंने लगाया है दो कटिंग्स और इसकी जड़ें देखिए बाहर तक निकली हुई हैं इसकी जड़ें। तो आप जनवरी में भी इसकी कटिंग्स लगा करके ढेरों सारे प्लांट अभी तैयार कर लीजिए और पूरे समर आपके Garden में ये फूल खिलेंगे। हैंगिंग बास्केट में काफ़ी खूबसूरत लगते हैं या किसी भी प्लांटर्स में छोटे-छोटे फ्लावर खिलते हैं, काफ़ी खूबसूरत लगते हैं। उसके बाद आप ये वैंडरिंग जीव को भी अभी कटिंग से लगा सकते हैं और इसकी भी पत्तियां काफ़ी खूबसूरत लगती हैं, ये पिंक कलर में और एक वेरीगेटेड में आता है तो उसे भी लगा सकते हैं अगर आपके पास हो तो काफ़ी खूबसूरत लगती है। इसकी भी कटिंग्स बहुत जल्दी चल जाती है, काफ़ी खूबसूरत लगते हैं हैंगिंग बास्केट में लटकते हुए। तो अभी आप इसकी कटिंग्स ढेरों सारे बना करके रख लीजिए, समर में फिर ढेरों सारे हैंगिंग बास्केट आप तैयार करके अपने Garden में लगा सकते हैं, जो आपके Garden की शोभा को बढ़ाएंगे और काफ़ी खूबसूरत फूलों की कमी को दूर करने वाले ये सभी प्लांट हैं। अगर आपके पास टाइम की कमी है और फूल वाले पौधे नहीं हैं, आपके Garden में लाइट नहीं आती है, मतलब धूप नहीं आती है, रोशनी नहीं आती है, तो आप ये सारे प्लांट लगा करके अपने Garden में फूलों की कमी को दूर कर सकते हैं। उसके बाद ये है ट्रायंगल हार्ट, इसे भी आप कटिंग से अभी लगा, पूरी गर्मियाँ आपके Garden में ग्रीनरी लुक देगा और लटकते हुए ब्रांचेस काफ़ी खूबसूरत लगते हैं इसके। तो उसके बाद आप ये सिंगोनियम भी लगा सकते हैं कटिंग से और इसमें आपको कई वैरायटीज़ कई कलर के मिल जाएंगे। छोटे वाले होते हैं पिंक कलर के, वाइट कलर के और डार्क पिंक एक होता है, वेरीगेटेड में होते हैं, तो कई कलर्स के आपको मिल जाएंगे। तो यहाँ से देखेंगे साइड साइड से सब ब्रांचेज ऐसे निकली हुई होती हैं। तो इसमें भी एरियल रूट्स सब बने हुए होते हैं, कहीं से इसको आप कट करके और कहीं भी सॉइल में लगा सकते हैं। तो बहुत जल्दी ये भी कटिंग से रेडी होने वाला प्लांट है। तो इसे आप अभी जनवरी के मंथ में इस कड़कड़ाती ठंड में कटिंग्स इसकी लगा करके ढेरों सारे प्लांट बना लीजिए अपने Garden में ये सब लग रखने के लिए। और ये सब महंगे थोड़ा प्लांट मिलते हैं पचास साठ रुपए में। तो एक बार आप नर्सरी से लाएंगे तो फिर आपको बार बार ख़रीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उसके बाद ये है अजवाइन का प्लांट, इसे भी आप अभी कटिंग से लगा सकते हैं। तो अभी इसकी कटिंग से ज़रूर लगाइए। और इसकी पत्तियों में अजवाइन की स्मेल आती है, मतलब खुशबू होती है। और इसमें भी साइड साइड से देखेंगे एरियल रूट्स सब अभी बने रहेंगे। तो इसे आप अभी कटिंग से लगाइए। और काफ़ी खूबसूरत इसकी पत्तियां होती हैं, देखने में मोटी मोटी थिकनेस होती हैं। तो इसकी ब्रांचेस को तोड़कर कट करके कहीं भी सॉइल में आप लगा लीजिए और आपके प्लांट रेडी हो जाएंगे। तो वीडियो अच्छा लगे फ्रेंड्स तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट्स करिए। न्यू है तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल और बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए फ्रेंड्स। और फिर चलते हैं, ओके बाय, हैप्पी gardening.